हे गाइस, सबसे पहले आप मेरे वीएस कोड एडिटर पे देखिए, वी हैव वन ऑब्जेक्ट जिसको मैंने Console.log की है, and then we have one more array जिसको भी मैंने Console.log की है। तो जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को या किसी एरे को Console.log करते हैं, देन उसका जब हम आउटपुट देखते हैं, बेसिकली रिस्पॉन्स देखते हैं, तो वो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देता है, जहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो ये जो एक पार्ट है ये आपका एक ऑब्जेक्ट है, एंड अगर ये वाला जो एक छोटा सा आपको दिखाई दे रहा है ये आपका एक क्या है गाइस, एरे है। तो Console में कुछ हो आपको इस तरीके से दिखाई देता है। बट क्या हो अगर मैं आपको बताऊं कि आप ये जो बोरिंग सा जो आपको ऑब्जेक्ट एंड देन ये एरे जो दिखाई दे रहा है इसको कुछ हम एक्साइटिंग बना सकते हैं कुछ इस तरीके से। So guys are you excited? तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप वो बोरिंग Console.log को एकदम ऑसम Console.log में कन्वर्ट कर सकते हो। सो गाइस बिना किसी देर के अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिएगा, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है गाइस, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो देख लीजिए आप गाइस लिटरली सोच भी नहीं सकते कि ये इतना ज़्यादा ईजी है। देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, what we are getting over here is just because of this console.log, ये हम सबको मालूम है। एंड आप में से बहुत सभी लोग इसको क्या करते हैं, बेसिकली ब्राउजर में जाके इंस्पेक्ट करते हैं एंड बेसिकली यहाँ पे उसको रन करते हैं, बेसिकली यहाँ पे Console दिखाई देता है। But in VS Code editor we have awesome feature जिसके चलते मुझे Console में जाने की नीड नहीं, हम डायरेक्टली यहीं पर ही अपना जो आउटपुट है बेसिकली Console है उसको रन कर सकते हैं। If you want video in that particular topic comment कर दीजिएगा, ठीक है। लेकिन अभी बस हमें ये देखना है कि अब मैं इसको इसमें कैसे कन्वर्ट करूँ। देखो गाइस बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ये कहीं ना कहीं आपको किससे मैच खा रहा है, ये कहीं ना कहीं ये हमारे HTML में टेबल जैसा ये मुझे लुक दिखाई दे रहा है, राइट, टेबल जैसा मुझे दिख रहा है। तो क्यों ना एक बार ये जो Console.log के बदले, ठीक है, देखो गाइस मैं यहाँ पे हूँ, मैं इसको एक और बार control S save and then refresh कर रहा हूँ। आई मीन मैंने इसको रन किया तो मुझे ये नॉर्मल मिल रहा है। एक काम करता हूँ, ऑब्जेक्ट के बदले ये जो मेरा एरे है, सिर्फ एरे में ये जो Console.log के बदले अगर मैं console.table लिख दूँ तो आप में से शायद बहुतों को ये एरर का आइडिया होगा, या आई मीन आप में से बहुत सभी लोग को शायद वार्निंग का भी मालूम होगा, हम वार्न भी कर सकते हैं। बट I don't know आप में से कितनों को मालूम था टेबल भी एग्जिस्ट करता है बोल के। इफ यू नो कि टेबल भी हम कर सकते थे console.table I mean, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। एंड अगर आपको नहीं मालूम था तो we need more console method करके कमेंट कर दीजिएगा। मोर Console मेथड में भी थोड़ा मुश्किल रहेगा आपके लिए, आप जस्ट लिख दीजिए वी वांट मोर, बस कमेंट इतना कर दीजिएगा, ठीक है। एंड अब मैं देखो अभी ऐसा था Console.table की मैंने, मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देखिए हम हमेशा ये बोलते हैं कि एरे का जो इंडेक्स नंबर है वो जीरो से स्टार्ट होता है, बट हमें से शायद बहुत सभी लोग भूल जाते हैं। बट नाउ अब आप जब भी Console करोगे वो हर बार आपको याद दिलाएगा, नहीं एरे का जो फर्स्ट इंडेक्स नंबर है it will be always zero no matter what. See index number तक मुझे यहाँ पे आ रहा है। अब कितना ईजी हो गया मुझे ये बताने के लिए, आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए मेरे वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स में बहुत जल्द लेके आ रहा हूँ, जिसमें मैं ये बोलूँगा ना ये वॉल्वो का इंडेक्स नंबर क्या है, कैसे पता लगाओगे, वॉल्वो का इंडेक्स नंबर है वन, मुझे उसको अगर पता लगाना है तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे वन। अब फिलहाल तो आप टेबल पे आप इस तरीके से कुछ कर सकते हो क्या? ऑल राइट, हाँ भले ही आप टेबल लिखो लेकिन आउटपुट में आपको सिर्फ वॉल्वो ही आने वाला है क्योंकि मैं डायरेक्टली उसको एक्सेस कर रहा हूँ। बट अब ये मुझे बेसिकली इसको ब्रैकेट के अंदर वन लिखना है बोल के मुझे बहुत ईजी हो गया ना मेरे लिए, क्योंकि मुझे मालूम है कि वॉल्वो का जो इंडेक्स नंबर है वो वन है। इससे मुझे बताना कितना ज़्यादा ईजी हो जाएगा एंड आप लोगों को समझने में भी कितना ज़्यादा ईजी, दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है ये, राइट। एंड, uh, अब दूसरा, like we have this object, दो ऑब्जेक्ट ऑलरेडी अच्छा दिख रहा है, मैंने जस्ट स्टार्टिंग में बोरिंग वर्ड यूज़ की ताकि थोड़ा और पावर दे सकूँ मैं टेबल को, बट इन रियलिटी लोग, uh, नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी भी नहीं यार, नाइन्टी नाइन परसेंट लोग यही Console.log ही करते होंगे। But sometimes if you want more, you know, थोड़ा सा और ऑसम दिखाना हो, then you can use again object में भी आप Console.table यूज कर सकते हो एंड देन आप रिफ्रेश कर सकते हो, आई मीन आप उसको रन कर सकते हो। तो जब आप देखोगे Console.table ऑब्जेक्ट में, इवन ऑब्जेक्ट में भी आपको इस तरीके से इंडेक्स एंड देन वैल्यूज करके दिखाई दे रहा है, जहां पे we have a name, world best JavaScript course, बहुत जल्द आएगा। चैनल नेम किस चैनल पे आएगा, ऑब्वियसली Thapa Technical पे। Duration this time also it will be like fifteen plus hours. And by the way guys, ये तो मैंने आपको वी एस कोड एडिटर में दिखा, इट मे पॉसिबल कि आप कोई दूसरा एडिटर यूज़ कर रहे हो, राइट। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि नॉर्मली आप कोई भी कॉपी जो है, आई मीन कोई भी कोड है उसको कॉपी कीजिए, ब्राउजर पे आइए, इंस्पेक्ट पे आइए, कंसोल पे आइए, इसको हटाइए। यहाँ पे आप ध्यान से देखना, द मोमेंट अब मैं एंटर हिट करता हूँ, बूम गाइस, सी आप क्लियरली देख सकते हो कि कितना ज़्यादा ऑसम दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे ज़रा, ये आपका कंसोल अगर इस तरीके से आ जाए तो कितना ऑसम लग रहा है। ये आपका एक ऑब्जेक्ट है, जी हाँ guys, this is your object, लेकिन ये जो लुक आपको दिखाई दे रहा है, माय गॉड, ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। सिर्फ इतना ही नहीं, let's go with, uh, this part also, इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसको मैं हटाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, पेस्ट करता हूँ एंड सी ये कितना ज़्यादा ऑसम लग रहा है कि नहीं गाइस, आप मुझे खुद बताओ ना। आपको इंडेक्स नंबर दिख रहा है, आपको यू नो इस तरीके से आपको पूरा वैल्यू दिखाई दे रहा है एंड मतलब क्या प्रीमियम फील आ रहा है ये, है कि नहीं गाइस, कितना ज़्यादा ऑसम। आप हाँ ये भी कमेंट कर दीजिएगा कि लाइक उसको मैं, अ, दो वीडियो के भाग में बनाऊँ, बेसिकली पार्ट वन पार्ट टू, या एक ही वीडियो में बनाऊँ, क्योंकि मैंने नोटिस कि एक ही वीडियो में यूट्यूब अब अलाउ ही नहीं करता है। अगर मैंने अपलोड कर भी दी, like what I did with my, uh, CSS का कोर्स, अगर आपको यहाँ मालूम हो, हमारे कोर्सेज में मैंने CSS का जो वीडियो बनाया गया इट्स ओवर सेवनटीन आवर्स, ठीक है। तो उसमें बेसिकली TIMELINE का इशू आ रहा है, तो मैं नहीं चाहता कि JavaScript में भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम, क्योंकि मैं ऑलरेडी सिक्सटीन आवर्स ऑफ JavaScript ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ मैं। But this time I want कि एकदम बेस्ट हो सब, एंड डेट का तो हमें आइडिया नहीं, बट ये जस्ट मैंने दिखाया कि न्यू डेट भी अगर आप लिखते हो तो भी वो ऑब्जेक्ट में आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अभी, आ, सुबह के ग्यारह बज के चालीस मिनट हो रहा है, सो डेट्स वाई, ठीक है। एंड एक और है मेरे पास, यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस तरीके से देखो, कार वन में बेसिकली एक ऑब्जेक्ट, कार टू भी एक ऑब्जेक्ट है, कार थ्री भी एक ऑब्जेक्ट है। एंड मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने तो नहीं, लाइक इट्स सिंपल, है ना, रेफरेंस है ऑलरेडी कोड का, तो, तो car one, car two, car three एक एरे के अंदर रख दी। It's like array of an object, like और कुछ नहीं है, सिंपल सा। मैं अगर यहाँ चलता हूँ तो ये हमने देख ली, it just console dot table था, ये भी मैंने देख लिया, चलो Console.table था तो एरे ऐसे आ गया। बट ये जो एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है, है ना, जिसमें car one, car two, car three, ये किस तरीके से आ रहा होगा, क्योंकि तीन अलग अलग ऑब्जेक्ट है ना। ये पहले तो एक ही ऑब्जेक्ट थे, लेकिन अब ये तो तीन तीन अलग अलग ऑब्जेक्ट को मैंने एक ही एरे में रख दी, तो वो कैसे आता है? देखिए guys, index, name and then model. देखो यहाँ पे खाली इंडेक्स वैल्यूज, इंडेक्स वैल्यूज मुझे आ रहा था, but this time now we are getting index तो है ऑब्वियसली, इंडेक्स तो जरूरी है, लेकिन साथ ही साथ अगर यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो जिसमें, अ, ओके इन्होंने नाम <laughs> बेसिकली दो आर्गूमेंट हमें पास करने चाहिए थे, बट इससे आपको बहुत क्लियर हो गया कि नेम जो है वो है ऑडी, उसका जो मॉडल है वो है ए फोर। तो अगर आप इस तरीके से की एंड देन वैल्यू में लिखते हो तो वो बाय डिफ़ॉल्ट आपका ये जो, जो की है वो आपका कहलाएगा सिंपल मेन हेडिंग, टेबल का हेडिंग, एंड बाकी सब आपका टेबल डेटा। आप इस तरीके से उसको याद रख सकते हो। So name and then model था, देखो कैसे वो बराबर टॉप पे आया, कितना ईजी हो गया हमारे लिए अब इसको समझना कि ये क्या हो रहा है। This is it. So guys आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एंड बिलीव मी, ये जो Console.table से whole new level of creativity अब हमें दिखाई दे रहा है कि कितना इजी हो गया ये पता लगाना कि कौन सा हमारा ये जो कार टू का इंडेक्स नंबर क्या है, इसका वैल्यू क्या है, इसका मॉडल क्या है, क्या है यहाँ पे, तो वो सब कुछ मुझे यहाँ पे अब पता चल रहा है। सो गाइस आपको कैसा लगा आज का video, let me know in the comment section. So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। Let me tell you, Pune में बहुत ठंडी हो रही है, पता नहीं क्या हो गया अचानक, बट जो भी हो कल का वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है एंड कल का वीडियो भी, uh, समवेयर रिगार्डिंग Console के ऊपर ही होने वाला है। So guys are you excited? तो गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.